अब्बास अली अपनी बहन सानिया के साथ दिल्ली में रहते हैं। जब धोखे से उनकी पैतृक संपत्ति उनसे छीन ली जाती है तो उनकी नौकरी चली जाती है। उनके पिता के दोस्त शास्त्री उन्हें अपने गांव रणकपुर जाने के लिए मना लेते हैं, जहां वह अब्बास को आश्वासन देते हैं कि वह उन्हें अपने मालिक पृथ्वीराज रघुवंशी के यहाँ नौकरी दिलवा देंगे। पृथ्वीराज एक शक्तिशाली और दयालु व्यक्ति है जो झूठ बोलने वालों से नफरत करता है और उन्हें कठोर दंड देता है। अब्बास और सानिया रणकपुर पहुंचते हैं और शास्त्री के बेटे रवि से मिलते हैं, जो अपने दोस्तों के साथ एक ड्रामा कंपनी चलाता है। अब्बास को पता चलता है कि रणकपुर और खेरवाड़ा गांव की सीमा पर एक मंदिर है, जहां पृथ्वीराज के चचेरे भाई और कट्टर दुश्मन विक्रांत रघुवंशी का प्रभाव है। मंदिर दो गांवों की सीमा पर होने के कारण एक विवादित संपत्ति है और वर्षों से बंद है। चचेरे भाइयों के बीच लंबे समय से चली आ रही दुश्मनी रणकपुर में एक बिजली संयंत्र परियोजना के निर्माण में भी बाधा डालती है। कहानी तब शुरू होती है जब एक बच्चा मंदिर के कुएं में गिर जाता है और अब्बास बच्चे को बचाने के लिए मंदिर का ताला तोड़ देता है। जब पृथ्वीराज घटनास्थल पर पहुंचता है तो रवि उसे बताता है कि किसी भी धार्मिक तनाव से बचने के लिए अब्बास का नाम abhishek bachchan है। पृथ्वीराज abhishek bachchan, अब्बास को काम पर रखता है और उसके काम से प्रभावित होता है। कुछ समय बाद पृथ्वीराज ने अब्बास को ईद मनाते हुए और मुस्लिम की पारंपरिक पोशाक पहने हुए देखा। अब्बास और अन्य लोग पृथ्वीराज को समझाते हैं कि ईद मनाने वाला वास्तव में अभिषेक का जुड़वां भाई था, जो एक अन्य मां, अब्बास, एक पवित्र व्यक्ति और शास्त्रीय कथक नर्तक था। अब्बास और रवि के लिए हालात तब और खराब हो जाते हैं जब पृथ्वीराज अब्बास को अपनी बहन राधिका को कथक सिखाने के लिए काम पर रखता है। अब्बास राधिका को सच्चाई बताता है, जो इसे गुप्त रखने का वादा करती है। पृथ्वीराज का साथी माखन जब गोलमाल देखता है तो उसे अब्बास पर संदेह होने लगता है, क्योंकि फिल्म में अब्बास द्वारा निभाए जा रहे नाटक से कई समानताएं हैं। हालांकि अब्बास संदेह से बचने में सफल हो जाता है जब पृथ्वीराज अब्बास की मूंछें हटाने की कोशिश के लिए माखन को पीटता है। पृथ्वीराज ने नोटिस किया कि अब्बास, नर्तक, को राधिका से प्यार है।
पृथ्वीराज ने अब्बास को खोजने के लिए अभिषेक, यह जानते हुए कि वह भी अब्बास है, के साथ मिलकर काम किया, जब राधिका गायब थी, जिसे वास्तव में विक्रांत ने अपहरण कर लिया था और दोनों ने उसे बचाया। अभिषेक से प्रभावित होकर पृथ्वीराज ने अपनी शादी राधिका से और पृथ्वीराज की शादी सानिया से तय कर ली, क्योंकि वह उसकी दिवंगत प्रेमिका अपेक्षा से मिलती जुलती है, जिसकी चार साल पहले एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। लेकिन आखिरकार इससे पहले कि अब्बास सच्चाई उजागर कर सके, पृथ्वीराज को माखन से सच्चाई पता चलती है जो उस पर जासूसी कर रहा था और इसे एक मंचीय नाटक में प्रस्तुत करता है। एक पागल पीछा करने के बाद पृथ्वीराज एक पहाड़ के किनारे पर फंस जाता है और अब्बास अपनी जान बचाने की कोशिश में लगभग गिर जाता है। आखिरकार अब्बास अपनी स्थिति बताता है और वादा करता है कि वह फिर कभी झूठ नहीं बोलेगा।